हाँ, ये कैसे हैं सब? पार्ट टू की शुरुआत करते हैं पार्ट वन के रिकैप के साथ, और फिर सबसे पहले हम देखते हैं हाईलाइट्स Venue में क्या क्या चेंजेस हैं एक्सटीरियर में। पार्ट टू में हमने हाईलाइट्स को तो देख ही लिया, अब हम एक्सटीरियर को कवर करेंगे, जो जो चेंजेस हैं एक्सटीरियर में, फिर इंटीरियर में जो जो चेंजेस हैं, उसके बाद हम इंजन ऑप्शन की बात करेंगे, Gear Box की बात करेंगे, प्राइस की बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं एक्सटीरियर वाइज। एक्सटीरियर में आपको सबसे पहले बम्पर पर चेंजेस लगेगा, सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिली है। दूसरा फिर आपको यहाँ पर ग्रिल में चेंजेस मिलेगा, जैसे मैंने पहले बताया था कि ये थोड़ा आपको Hyundai के दूसरे मॉडल को याद दिलाती है। ये मुझे अल्कजार से इंस्पायर्ड लगती है, आपको लगती है या नहीं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। साथ में आपको ग्लोसी ब्लैक का ट्रीटमेंट, हेडलाइट असेंबली पुरानी वाली है, halogen projector, headlamp along with cornering lamp function, DRL वगैरह सारी चीज़ें हुई हैं। ये एस प्लस वेरिएंट है, डीजल का बेस वेरिएंट है, उसकी बात हो रही है। ये इंडिकेटर असेंबली है, इसके ऊपर जो ब्लैक ग्लोसी ब्लैक ट्रीटमेंट है इसे इसको डिवाइड करती है, वैसे एक ही असेंबली है, एक ग्लोसी ब्लैक ट्रीटमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि हालांकि ये सारी एक ही असेंबली है। फ्रंट में बस यही चेंजेस है, बाकी साइड प्रोफाइल में डायमेंशन वाइज कोई चेंजेस नहीं है, side profile as it is है, बस आपको हल्का फुल्का चेंजेस व्हील्स पे देखने को मिलेगा। व्हील पर चेंजेस हुआ है और टॉप एंड मॉडल में भी और बेस मॉडल में भी सब में चेंज हुआ है। और इन्हीं टायरों की वजह से साइड प्रोफाइल थोड़ा रिफ्रेश देखने को मिलता है। आपको देखने में लग रहे होंगे अलॉय व्हील है, मुझे भी देखने में दूर से लगेगी कि ये अलॉय व्हील है, ये है नहीं, ये प्लास्टिक के व्हील कैप को इतना अच्छे से डिज़ाइन किया है ना Hyundai ने, वाकई काबिल तारीफ़ है। दूर से देखने में बिल्कुल अलॉय व्हील देख लगते हैं ये।
और टायर साइज़ की बात करें तो 215 215 60 आर सिक्सटीन का टायर प्रोफाइल आपको देखने को मिलेगा।
और ये जो फ्रेश जो डिज़ाइन है अलॉय व्हील में भी देखने को मिलेगा। अलॉय व्हील भी बढ़िया तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं, वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव लुक बना देते हैं। अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। रियर प्रोफाइल में माई फर्स्ट अट्रैक्शन जो बीच में एलईडी स्ट्रिप दी है ना बूट के ऊपर, पर्सनली बता रहा हूँ मुझे बहुत अच्छी लगी है। और एलईडी टेल लाइट्स का पूरा सेटअप है पीछे, मतलब आपको पूरा एलईडी देखने को मिलेगा। ब्रेक लाइट भी एलईडी है,
पार्किंग लाइट, इंडिकेटर सब आपको एलईडी देखने को मिलेगा। बीच में Hyundai का लोगो और Venue की बैजिंग देखने को मिलेगी। बम्पर पर नीचे आपको सिल्वर स्किड प्लेट और रिफ्लेक्टर आपको नीचे देखने को मिलेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये आपको ब्रेक लाइट्स दिख रही हैं, ये सब एलईडी दी गई हैं इसके अंदर। और ये जो एलईडी की स्ट्रिपिंग है ना, बिल्कुल बढ़िया, मतलब क्रेटा की याद दिलाती है यार, ये लो बजट में क्रेटा का। और जो रिफ्लेक्टर है ये बम्पर पर यहाँ पे दिए हैं, रियर रिवर्स लाइट यहाँ पर दी गई है, रिफ्लेक्टर दोनों तरफ के नीचे हैं। पीछे आपको दो पार्किंग सेंसर देखने को मिलेंगे और एक कैमरा जो आपको वेन्यू की बैजिंग के नीचे देख ही रहा होगा नंबर प्लेट के ऊपर। आजकल प्लेसिंग यहाँ पर करने करने लग गई कैमरास की। रियर में वही पुराना centre mounted stop lamp and ऊपर शार्क फिन एंटीना बस। बूट में बात करें तो बूट में आपको कोई हैंगर या लाइट वगैरह इस वेरिएंट में देखने को नहीं मिलती और पीछे भी आपको सीट फिक्स वाली है, कोई सिक्सटी फोर्टी का कोई रेशियो नहीं है। टायर साइज वही आर वन फाइव का है और नीचे ये यहाँ पर एक्सेसरीज प्लेस किया है। बूट में कोई चेंजेस नहीं है। टायर प्रोफाइल जो है one ninety five sixty five R fifteen का देखने को मिलेगा। बूट के अंदर आपको एक इंच छोटा और यहीं पर आप ये एसेसरीज दी हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा अच्छा काम किया है Hyundai ने, ये आपको रिफ्लेक्टर के पीछे वेलक्रो लगा दिए, तो इससे ये है कि ये इधर उधर गिरता नहीं है और आवाज़ नहीं आती है, तो ये थोड़ा ठीक ठाक कर दिया, अच्छा लगता है ये। आप सीट के पीछे चिपका लो या बूट पे गिर दो। अब आ जाओ अंदर, इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में चेंजेस आते हैं। आपको डोर जो लॉकिंग अनलॉकिंग का हैंडल है वहाँ पर ये एल्युमिनियम फिनिश है, इसको क्या कलर बोलोगे मुझे नहीं पता, आप कमेंट्स करके बता देना। और एक थोड़ा सा कलर का चेंज किया है इंटीरियर में, और बाकी तो सारी चीज़ें वही सेम है जो अब चली आई हुई है। यही एक थोड़ा सा नया लग रहा है, कलर थोड़ा नया चेंज है। ये बेज, लाइट बेज है बिल्कुल। इंटीरियर का लुक कुछ इस तरीके से आता है। डिजिटल स्पीडोमीटर देखने को मिलेगा इस, और सीट का भी कलर फैब्रिक ना ड्यूल कलर में डिजाइन किया है, फैब्रिक की सीटें देखने को मिलेगी। बाकी स्टीयरिंग पे वही पुराने कंट्रोल, एयरबैग्स वगैरह सारी चीज़ें। स्टीयरिंग पे थोड़ा सा सिल्वर फिनिशिंग, एसी वेंट्स के चारों तरफ आपको वही फिनिशिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पर थोड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम में नीचे जो चेंजेस है, एक टाइप सी यूएसबी चार्जर आपको मिल जाता है along with 12 volt and USB slot के साथ। वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन है, लेकिन टॉप एंड मॉडल में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ है, डीजल वेरिएंट है इसलिए दो बॉटल होल्डर और ये arm rest, arm rest cum storage space. Top end में ये एयर प्योरीफायर वाला मिल जाता है, इसमें यहाँ पर वो नहीं है, केवल स्टोरेज स्पेस है। बाकी सिल्वर कलर की फिनिशिंग आपको गियर बॉक्स के सराउंडिंग में और सब जगह देखने को मिलेगी। कूल्ड ग्लो बॉक्स देखने को मिलेगा इस वाले वेरिएंट में भी। और ये आप जैसे ही खोलेंगे, ग्लो बॉक्स हालांकि छोटा है लेकिन कूल्ड ग्लो बॉक्स है, वेंट वगैरह दिए हुए हैं, तो ये इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। बाकी इंटीरियर में सारी चीज़ें सेम है, कोई चेंजेस नहीं है, एज इट इज़ देख। और पैड्स पे जो स्टोरेज स्पेस है वो एक लीटर की वाटर बॉटल को होल्ड करने के लिए सफिशियंट है, इससे ज़्यादा की आप उम्मीद मत करना। सीट्स की बात करें तो सीट्स आपको दो कलर में देखने को मिल जाएगी, ड्यूल कलर सीट्स डिज़ाइन की गई हैं। और पीछे का रिक्लाइनर एंगल आप फोर वे एडजस्ट कर सकते हो, बाकी eight way adjustable seats fronts की मैनुअली वाली मिलती हैं। और आपको इस ट्रिम में कपड़े की फिनिशिंग है, टॉप एंड में आपको लेदर फिनिशिंग के साथ ये सीट्स देखने को मिल जाएगी और टॉप एंड में आपको four way electrical adjust seat मिल जाएगी ड्राइवर साइड की।
आगे बढ़ते हैं रियर रो की तरफ।
लाइट बेज कलर जो है इसको अलग कलर बोलते हैं, बट मैं इसको लाइट बेज का बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे इसका कलर का नाम नहीं पता। लाइट बेज ही लग रहा है। यहाँ पे वो एक लीटर वाटर बोतल के स्पेस, वही हैंडल में जो अलग से ट्रीटमेंट दिया है वो अंदर। इसके अलावा जो चेंजेस जो लगे मुझे, एक तो एसी वेंट्स के पास ना दो टाइप सी यूएसबी चार्जर देखने को मिलेंगे। रियर एसी वेंट के साथ ऊपर भी वही फिनिशिंग सिल्वर कलर की फिनिशिंग देखने को मिलेगी। और सीट्स की बात करें तो फोर्टी सिक्सटी का स्प्लिट सीट नहीं है, फिक्स सीट है। हेडरेस्ट भी पीछे फिक्स मिलेगा। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिलेगी, आइसोफिक्स आइसोफिक्स सीट्स हैं पीछे वाली, जो आपकी सेफ्टी, यदि आप किड कैरी करते हैं तो उसके लिए, इन्फेंट कैरी करते हैं तो उसकी सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, आइसोफिक्स सीट आपको बेस वेरिएंट में भी मिल जाती है। यहाँ इसके लिए Hyundai को थम्स अप। रियर रो से कुछ ऐसा देखने को मिलता है फ्रंट का लुक, और कैबिन लाइट यहाँ पर दी गई है, हेलोजन लैंप वाली है, कोई चेंजेस नहीं है, और सिंगल येलो वाली है ये। I R V M वगैरह मैनुअल है। हाँ, यहाँ से डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, और यहाँ से आप फ्रंट का व्यू देख रहे हैं कैसा है। एसी वेंट्स आपको थोड़ा सा अलग दिखेंगे इस पुरानी Venue से अलग। Venue मेनली यहाँ पर तीन इंजन ऑप्शन के साथ, one litre turbocharge petrol, one point five diesel engine and one point two litre petrol engine के साथ मिलती है। तीन गियर बॉक्स, मैनुअल, आईएमटी और डीसीटी। मैनुअल में डीजल में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स और पेट्रोल में फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ मिलती है। पेट्रोल डीजल मिला के टोटल Venue के सिक्सटीन वेरिएंट्स या ट्रिम देखने को मिल जाएंगे। और ये गाड़ी आपको टोटल सिक्स कलर में अवेलेबल है एंड फेरी रेड जो है वो ड्यूल कलर में भी मिल जाएगा। Venue का एक शोरूम सेवन पॉइंट फाइव थ्री से लेके ट्वेल्व पॉइंट सेवन टू लैक्स तक जाता है। और जो भाई जो सीएनजी का वेट कर रहे थे कि Hyundai इसमें सीएनजी का लॉन्च कर सकती है, तो उनको शायद निराशा हाथ लगी होगी, क्योंकि Hyundai ने Venue के फेसलिफ्ट में सीएनजी का कोई ऑप्शन नहीं दिया है।
What will I do? I can't even register my SSC.
हालांकि इसका जो कंपटीटर है, हम ब्रेजा से यदि कंपेयर करें तो उसके लिए रूमर्स है कि वो सीएनजी में लॉन्च हो रही है, तो यहाँ पर थोड़ा सा Hyundai के कस्टमर्स की तरफ थोड़ा निराशा रहेगी क्योंकि उनको सीएनजी का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। बाकी ये हमारा Walkaround था Hyundai Venue का, जो अपने features देखने को मिले वो हमने आपको बताए। ये Hyundai का एस प्लस वेरिएंट था, डीजल इंजन वाला। Hyundai वैसे ब्लू लिंक और गूगल असिस्टेंट, अलेक्सा के features भी ऑफर कर रही है। इलेक्ट्रिकल सीट्स मिल जाएंगी टॉप वेरिएंट में, I R V M electrical वाला मिल जाएगा, वायरलेस चार्जर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लेदर सीट्स मिल जाएंगी ये, लेकिन ये टॉप वेरिएंट में आपको इस टाइप के features देखने को मिलेंगे। होप आपको ये video पसंद आया होगा। आपसे अगली video में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट्स कर दो यार। इतनी मेहनत हो रही है तो थोड़ा तो हक हमारा भी बनता है। चैनल को ग्रोथ करवाओ भाई। कहाँ पर हो आप?